अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel Syeda Sara. कैसे आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आज हम बनाने वाले हैं WHITE DEGI MUTTON PULAO। Video and तक ज़रूर देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, subscribe करना मत भूलना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो चलिए शुरू करते हैं। हम ले रहे हैं 750 ग्राम गोश्त, उसमें हम डालेंगे दो ग्लास पानी, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रहे हैं हम लोग, एक टीस्पून हरी मिर्ची का पेस्ट डाल रहे हैं, दो तेज़ पत्ते डालेंगे, एक टीस्पून यहाँ हम डाल रहे हैं ज़ीरा, एक बड़ी प्याज लेंगे उसको कट करके डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे और कुकर के लिड लगाकर हम लोग चढ़ा देंगे चूल्हे पर। हम दो सीटी होने तक फुल फ्लेम पर रखेंगे। दो सीटी होने के बाद हम लोग लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकाएंगे। तो गोश्त अच्छे से गल चुका है, हम लोग गोश्त निकाल लेंगे अलग बर्तन में और जो बचा हुआ गोश्त में का पानी होता है उसको हम मटन स्टॉक कहते हैं, उसको हम साइड में रखेंगे बाद में यूज़ करने के लिए। यहाँ हम ले रहे हैं एक टीस्पून शाहजीरा, एक टीस्पून सौंफ, दो जौतरी के फूल, सात से आठ इलायची, सात से आठ लौंग, एक बड़ी इलायची, एक टीस्पून काली मिर्ची, एक छोटा जायफल का टुकड़ा, दो दाल दालचीनी के टुकड़े। हम इसको पीस लेंगे और एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। हमें इसको एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। उसके बाद हम एक बर्तन लेंगे, उसमें वन फोर्थ कप तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद यहाँ हम डाल रहे हैं, यहाँ हम डाल रहे हैं शाहजीरा, इलायची, लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी, काली मिर्ची, ज़ीरा। ये गरम तेल में डाल देंगे हम लोग, इसको डाल देंगे हम लोग तेल में और अच्छी तरीके से उसमें मिला लेंगे। मसालों की खुशबू आए तक हम इसको सौटे करेंगे। उसके बाद यहाँ हम लोग जैसे ही मसालों की खुशबू आएगी हम लोग एक बड़ी प्याज लेंगे, उसको कट करके उसमें डाल देंगे। दो तेज़ पत्ते डालेंगे और उसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर उसके बाद हम उसमें डालेंगे जो चिकन था हम उसको डाल देंगे और उसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर उसमें हम डाल रहे हैं थ्री टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, दो टीस्पून हरी मिर्ची का पेस्ट, 250 ग्राम यहाँ हम ले रहे हैं दही, दो टीस्पून धनिया पाउडर लेंगे उसको भी डाल देंगे, थोड़ा सा नमक लेंगे, पीसे हुए मसाले डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से थोड़ी देर के लिए हम लोग पकने के लिए रखेंगे। थोड़ी देर बाद हम यहाँ पर ले रहे हैं एक किलो बासमती चावल, जिसको हमने एक घंटा पहले ही भिगा कर रख लिया था, हम उसको डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। जो बचा हुआ चिकन स्टॉक था हम उसको भी डाल देंगे इसमें और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और इसमें साथ ही साथ आधा जग लूक वार्म वाटर डालेंगे और तीन से चार हरी मिर्ची डालेंगे, एक नींबू का रस, थोड़ी सी कोतमीर। इसको अच्छे से मिला लेंगे फिर से और इसको पकने के लिए हम लोग रख देंगे। ये एटी परसेंट पक चुका है। हम लोग इसको अच्छी तरीके से चावलों को एक लेवल में कर देंगे। उसके बाद हम उसमें डालेंगे तली हुई प्याज और इस पर हम डालेंगे दो टीस्पून असली घी। उसके ऊपर फॉइल से हम लोग कवर कर देंगे और दम पर चढ़ा देंगे। तो ये बन चुका है WHITE DEGI MUTTON PULAO। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बना था, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिए। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को जाकर चेक करिए। That's it. Thank you for watching this video. Do like, comment, share and subscribe. Till then, अल्लाह हाफिज़।